आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे रशियन मोबिलाइजेशन के बारे में और समझने की कोशिश करेंगे कि इसके मायने क्या हैं। रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर Putin ने पार्शियल मोबिलाइजेशन को हरी झंडी दिखा दी है और इस पार्शियल मोबिलाइजेशन के बाद लगभग तीन lakh Russian reserves active duty पर बुलाए जाएंगे। देखिए, जियोपॉलिटिक्स परसेप्शन और बायस का खेल है। आपका बायस जिस तरफ होगा आपको उस तरफ की स्टोरी ज्यादा रियलिस्टिक लगेगी और इसी वजह से मैं यहाँ पर आपको ये चीज़ नहीं कहूँगा कि किस तरफ की इंफॉर्मेशन एक्यूरेट है और किस तरफ की इंफॉर्मेशन इनकरेक्ट है। देखिए, जब बात की जाती है arm forces of Russian federation यानी कि ए एफ आर एफ की, तो उनके पास में तीन लाख एक्टिव सोल्जर्स हैं और लगभग दो लाख रिजर्व पर्सनल्स हैं। और अगर Ukraine कैंपेन की बात की जाए तो इस समय रशियन फोर्सेस के एक लाख पचहत्तर हजार सोल्जर्स इस वॉर में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। वहीं लगभग बीस हजार सोल्जर्स डी पी आर की तरफ से आए हैं और चौदह हजार सोल्जर्स एल पी आर की तरफ से आए हैं। वॉर शुरू होने से पहले Ukraine के पास में लगभग दो लाख की आर्म फोर्सेस थी और लगभग एक लाख के करीब पैरामिलिट्री फोर्सेस थी। उसके बाद कुछ नंबर में अलग अलग देशों से Ukraine को सपोर्ट करने के लिए लोग आए थे और उन लोगों ने भी इस कैंपेन में साथ दिया था। लेकिन अगर आप अभी की सिचुएशन को ध्यान से समझेंगे तो आपको समझ में आएगा कि Russia ने दोनेस्क, लुहांस्क, ज़ेपोरिजिया और खेरसन के ऊपर ऑलमोस्ट कब्जा कर लिया है। हालांकि काउंटर ऑफेंसिव के दौरान Ukraine ने कुछ गेन्स खेरसन में किए हैं। वहीं अगर खार्किव की बात की जाए तो वहां पर उनके गेन्स काफी ज्यादा सिग्निफिकेंट रहे हैं। रशियन फोर्सेस का लगभग पचास परसेंट खार्किव के ऊपर कब्जा हो चुका था और काउंटर ऑफेंसिव के बाद में लगभग चालीस परसेंट लैंड Ukraine ने वापस ले ली है। मोस्ट लाइकली ये काउंटर ऑफेंसिव वो कारण है जिसके वजह से ये पार्शियल मोबिलाइजेशन किया जा रहा है। देखिए, जब भी आप वॉर में कुछ टेरिटरी को कब्जा करते हैं तो असॉल्ट फोर्स के बाद में वहां पर होल्डिंग फोर्स पहुंचती है जो जगह को होल्ड करती है। उसके बाद असॉल्ट ग्रुप को वापस से रिफ्रेश किया जाता है, यानी कि उसमें फ्रेश ट्रुप्स ऐड करके वापस से असॉल्ट ग्रुप आगे बढ़ता है और ये प्रोसेस चलता रहता है। लेकिन इस समय अगर आप पूरे Ukraine फ्रंट को देखेंगे तो रशियन फोर्सेस काफी ज्यादा स्ट्रेच्ड हैं। अगर आप अपनी स्क्रीन के ऊपर दिए हुए मैप को ध्यान से ऑब्जर्व करेंगे तो आपको समझ में आएगा रशियन फोर्सेस खार्किव से लेकर खेरसन तक पूरे फ्रंट्स पर डिप्लॉयड हैं और यही कारण है कि रशियन फोर्सेस ने सुमी और चर्नाहाइव से अपने आप को वापस बुला लिया था और खुद को रीग्रुप करके जो टेरिटरी उन लोगों ने कैप्चर की थी उसको कंसोलिडेट किया है। लेकिन जब से सुमी और चर्नाहाइव से रशियन फोर्सेस वापस आई हैं और कीव के ऊपर खतरा कम हुआ है, तब से यूक्रेनियन फोर्सेस अपने स्पॉट्स को पिक करती हैं और काउंटर ऑफेंसिव को एग्जीक्यूट करती हैं।
इस चीज़ को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि ये जो पार्शियल मोबिलाइजेशन किया जा रहा है ये मोस्ट लाइकली और ज़्यादा फ्रंट खोलने की कोशिश है और आने वाले समय में चांसेस हैं कि वापस से प्रेशर बनाने के लिए रशियन फोर्सेस कीव की तरफ मूव करेंगी। देखिए, अभी जो सिविलियंस बुलाए जाएंगे वो डायरेक्टली बैटलफील्ड में नहीं भेजे जाएंगे, उनको कुछ और समय दिया जाएगा अपने आप को एडजस्ट करने का। और अभी तो पार्शियल मोबिलाइजेशन शुरू ही हुआ है, इसके रिजल्ट्स आने में लगभग दो से तीन महीने लगेंगे। यानी कि हम लोग यहाँ पर जो सिनेरियो देख रहे हैं वो अभी और भी ज़्यादा इवॉल्व होगा और जैसे जैसे चीज़ें इवॉल्व होंगी हम लोगों को ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी। इस मोमेंट पे ये कहना कि रशियन फोर्सेस बहुत ज़्यादा कैजुअलिटीज ले चुकी हैं, इस वजह से ये मूवमेंट किया जा रहा है, वो मेरे हिसाब से प्री मैच्योर डिसीजन मेकिंग होगी। वहीं दूसरी ओर वेस्टर्न मीडिया पोर्टल्स की तरफ से कहा जा रहा है कि Russia में प्रोटेस्ट शुरू हो गए हैं और वहां के लोग इस पार्शियल मोबिलाइजेशन के खिलाफ बोल रहे हैं, उसको भी समझना ज़रूरी है। देखिए, नॉर्मली इस तरीके के प्रोटेस्ट होते हैं और जब कोई आदमी कंफर्टेबल लाइफ जी रहा हो और सडनली उसको बोला जाए कि आपको बैटलफील्ड में जाना है तो प्रोटेस्ट तो होंगे ही। लेकिन आपको पता होगा कि Russia बहुत सारे यूक्रेनियन सिटीजन्स को एक्सेप्ट कर रहे हैं और रिपोर्ट्स के हिसाब से कहा जा रहा है कि लगभग एक मिलियन यानी कि दस लाख यूक्रेनियन को Russia ने एक्सेप्ट किया है और इस पार्शियल मूवमेंट के दौरान मोस्ट लाइकली यहाँ से लोगों को भी लिया जाएगा। इसके अलावा D P R, L P R, Zaporizhzhia, Kherson और खार्किव के लोकल्स को भी मोबिलाइज किया जाएगा, क्योंकि इन जगहों की इकोनॉमी तो पूरी तरीके से तबाह हो चुकी है और लोगों को लिविंग के लिए वॉर करनी पड़ेगी। इन शॉर्ट, अभी ये वॉर और चलेगी। इसी के साथ आज के इस वीडियो में रखते हैं केवल इतना ही। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। देखते रहिए Conflict X.